नमस्कार, मैं हूं गुंजन माहौर और आज मैं मौजूद हूं SwadeshiVIP A two milk farm में। आज हमारे साथ जुड़ी हुई है विनीता। दोस्तों, विनीता का स्वभाव जो है वो काफ़ी ज़्यादा शांत है और आज सबसे ज़्यादा अगर हम किसी चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं तो वो है इसके हम की। दोस्तों दोस्तों कई लोग सोचते हैं कि आखिर गायों में हम क्या होता है, हम की बात होती है लेकिन हम के फ़ायदे लोगों को नहीं पता होते। तो मैं आपको बता दूं कि गिर गायों के जो सबसे ज़्यादा खास पहचान है वो होते हैं इनके हम। इनका जो हम है वो सबसे ज़्यादा खास होता है और ये हर गिर गाय की पहचान होती है। आपको बता दें कि हर देसी नस्ल की गायों में अलग अलग साइज़ का हम्प होता है। साहिवाल गाय में जैसे कि ये चार का होता है, गिर की बात करें तो गिर में इससे ज़्यादा का होता है। ऐसे ही सब में हम्प होता है और इन हम्प की खासियत ये होती है कि इसे सूर्य केतु नाड़ी कहा जाता है। इसका कनेक्शन सीधे सूर्य देवता से होता है। जब सूर्य की किरणें इन हम्प पर पड़ती हैं तो सूर्य की किरणों में जो तीन मेन किरणें होती हैं वो इस हम्प में समा जाती हैं, जिसकी वजह से हमारा जो दूध है उसमें सोने के तत्व आ जाते हैं। आपने कई बार अपने घर में दूध देखा होगा कि देसी गाय का जो दूध होता है वो पीला होता है। उसके पीले होने का कारण सबसे बड़ा यही होता है। इसीलिए कहते हैं कि देसी गाय का जो दूध है वो सोने के समान होता है और गाय के शरीर में सोना होता है, ऐसा माना जाता है। और अगर हम अपने पौराणिक काल में देखें और जो ग्रंथ हैं पुराने उनको उठाकर देखें तो उसमें भी ये बात साफ लिखी हुई है कि किस तरीके से हमारी देसी नस्ल की गायों में हम्प होता है और ये सूर्य केतु नाड़ी होती है जो कि हमारी सेहत के लिए अच्छी होती है। इवन अगर हम लोग इनके ऊपर हाथ भी इस तरीके से फेरते हैं तो ये हमारे शरीर को रिलैक्स महसूस कराती है। अगर किसी इंसान को ब्लड प्रेशर की दिक्कत है तो वो गायों के साथ खेले, उनके सूर्य केतु नाड़ी पर ऐसे हाथ फेरे, इससे उनका मन शांत होगा, साथ ही गायों को भी इससे अच्छा महसूस होगा।